आप भारत बालेश्वर जो बाबा जी उनके दास हैं, चमत्कार भी आप नहीं करते, लेकिन चमत्कारों की श्रृंखला हम देखते हैं, लोग आते हैं ऐसे भूत प्रेत बाधा की बात करते हैं, हालांकि जो मनोचिकित्सक हैं उसे मनोरोग बताते हैं, लेकिन मैं देखता हूं कि आपके कई उसमें वीडियोस में मैंने देखा बाकायदा आप सेनापति भी बुलाते हैं, वो हाजिर भी होते हैं और चिमटे से पिटाई भी, वो वो क्या है, वो पूरा पूरा बताइए।
यही एक अद्भुत रहस्य, इसके लिए अभी आपको बहुत पढ़ाई, जिनको भी जानना है पढ़ाई करनी पड़ेगी, उसको दूसरी दृष्टि से नहीं देख सकते हैं। ये गुरु कृपा से ही संभव है, हमारे पास कोई विद्या नहीं है, कोई शक्ति नहीं है, गुरु कृपा है। जो गुरु जी ने हमें पद्धति दे रखी बस उसका प्रयोग कर देते हैं। इसके लिए भी नहीं कि लोग चमत्कार देखें और प्रदर्शन करें। लोगों की समस्या का समाधान अगर हमारे सेनापति बुलाने से या गुरु का नाम लेने से हो जाता है तो कौन सी बुराई है। भारत के देश में एक बिछड़े हुए पिछड़े हुए व्यक्ति जो जगह जगह मत्था पीट करके आया है, हॉस्पिटल से भगाया जा चुका है कि तुम्हारा बचना मुश्किल है, उस व्यक्ति को चार दिन की जिंदगी में अगर हम डांडस अपने मंत्र चिकित्सा से दे देते हैं तो इस देश में क्या दुर्भाग्य है। हमें यह भी पता है कि हम हॉस्पिटल के बाहर दरबार लगाएं फिर भी हॉस्पिटल की भीड़ कम नहीं हो सकती, लेकिन चार लोगों को अगर डांडस मंत्र चिकित्सा पर दे सकते हैं, उन्हें ठीक कर सकते हैं, तो हमें लगता कि हम बुरा नहीं कर रहे हैं।
कृषि से हर दिन, हर महीने, हर साल, इतना ही नहीं आपके रिटायरमेंट के लिए भी पैसे कमाना है, फिर देरी किस बात की? ffreedom app को अब भी डाउनलोड कीजिए।
हम यूं तो कहते नहीं कि चमत्कारी हैं, हम यूं तो कहते नहीं भगवान है। आपकी श्रद्धा है कि अगर आप चमत्कारी मानते हो तो हम बालाजी को मानते हैं, तुम आओ, निश्चित है खाली हाथ नहीं जाओगे, भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। रही विज्ञान की बात, तो विज्ञान जहां से शून्य होता है, अध्यात्म वहां से प्रारंभ होता है। विज्ञानी व्यक्ति को इस अध्यात्म की यात्रा को समझने के लिए negative and positive energy, Bharat में ऐसे अनेक जगह है, प्लेसेस हैं जहां पर आईएसआई ने मार्क किया है कि हॉन्टेड प्लेस, यहाँ पर भूतिया खंडर, भूतिया स्थान, फिर वो क्या है। हमें तो कई बार इन लोगों पर बेशरमी पर हमें कई बार बहुत आ, आ, वो लगने लगता है, अपने आप में बहुत हंसी भी आती है, कितने विचित्र लोग हैं। कभी टीवी पर आकर कहते भूत प्रेत होते नहीं, फिर आईएएस मार्ग झूठा है क्या? दोनों पहले लड़ लें, इसके बाद हमारे पास आए।
तो आप अध्यात्म की बात करते हैं, ये जो एनर्जी है आपके पास, ये एनर्जी कहाँ से आती है कि मैंने देखा कि लोग आए, वो आते हैं उससे पहले ही आपको मालूम होता है और बाकायदा आप पहले से लिख के बता देते हैं कि वो क्या पूछने वाले हैं। तो ये क्या है, मतलब लोग जो हम सुनते हैं योगनी त्राटक जो सुना है हमने, तो क्या है ऐसी क्या?
अद्भुत बात, बहुत प्यारा प्रश्न किया आपको, thank you. आप बहुत, नाम ही आपका अमिताभ है, बहुत अच्छा अनुराग अमिताभ आप इसीलिए कहे जाते हैं। अद्भुत प्रश्न है। देखो, इस जिज्ञासा पर हम सबको निवेदन करेंगे, करबद्ध निवेदन, दयालु, हमारे पास केवल गुरु कृपा है। किसी ने कहा योग नहीं है, किसी ने कहा त्राटक है, हमारे पास गुरु कृपा, हमने गुरु पे जो हमें साधना दी है त्राटक पद्धति की, वो तो की है।
लेकिन हम कई बार बड़ा कौतुक में हंसते हैं कि हनुमान जी महाराज का, श्री हनुमान जी महाराज का विग्रह पहनने वाला व्यक्ति, उनका मुगदर लेने वाला साधक, उनके चरणों में सिंदूर की सेवा करने वाला व्यक्ति कैसे किसी योगनी के पास रह सकता है, या योगनी उसके पास कैसे टिक सकती है? या तो हनुमान जी नहीं रहेंगे या योगनी नहीं रहेगी। और अगर हनुमान जी सत्य हैं तो फिर योगनी नहीं है, और योगनी है तो फिर हनुमान जी असत्य हैं। अब ये निर्णय दर्शकों को करना है कि कौन है, ये निर्णय उनके हाथ में है। तो ये लोगों की भावनाएं हैं, लेकिन मन की बात लिखने के पीछे जो रहस्य है वो गुरु कृपा है। हमें जो गुरु ने पद्धति दे रखी उसका वो है। और हमें लगता है कई बार हनुमान जी ने ये जो कृपा दी ना पर्चा बनाने की, ये एक डमरू है। डमरू जैसे कोई आ, डमरू बजाता है तो लोग आ जाते हैं, तो ये एक डमरू है, बस ये तो एक बहाना है, हमें तुमको हनुमान जी का बनाना है।
हनुमान जी का बनाना है तो ये तो बाकायदा अदालत भी लगती है, अब पर्चियां भी होती हैं, पेशियां भी होती हैं।
पेशियां भी हो।
तो अब जो विरोधी है वो यही तो कहना है, ये क्या सिस्टम है? आध्यात्म आप सनातन धर्म की प्रवचन दे रहे हैं, राम के बारे में बता रहे हैं, हनुमान के बारे में बता रहे हैं, यहाँ पेशियां भी हो रही हैं। तो ये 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 जो है लोग समझने में थोड़ा वो होते हैं, विरोधी भी आप।
अध्यात्म से ये बाहर कहाँ है? राम से जोड़ना, हनुमान जी के चरणों में आने के लिए बुलाना, ये अध्यात्म से बाहर विषय है क्या? हम किसी प्रेत की पूजा करने के लिए बोल रहे हैं क्या, या किसी अन्य धर्म के भगवान की पूजा करने के लिए बोल रहे हैं? ये अध्यात्म के अंतर्गत है। रही बात पेशियों की बात, तो बार बार आना, उसको नाम हमने पेशियां दे दी। आप शुगर को शक्कर कह, शक्कर को शुगर कहते हैं, हम ये चीनी कह देते हैं। हो, बार बार आना, दर्शन करना, मत्था टेकना, जैसे आप कहते हैं हमारी उनके पास निष्ठा, आपकी भी एक हनुमान जी के चरणों में निष्ठा है, आप बार बार, ये आपकी पर्सनल लाइफ है, चूंकि हमारा कोई विषय, आप वहां बार बार जाते तो आप, आप भी तो पेशियां कर रहे हैं, तो क्या आप भी अंधविश्वासी हैं? नहीं। तो लोगों को बुलाना, हनुमान जी से जोड़ना, ये कोई अंधविश्वास नहीं है, ये लोगों की बुद्धि ही अंधविश्वासी है।
अच्छा, बुद्धि अंधविश्वासी में कुछ बस आखिरी एक जी, आखिरी एक आध दो सवाल और है कि bageshwar dham sarkar को हम राम के बारे में, सीता के बारे में, लक्ष्मण के बारे में तो बात करते सुनते हैं, क्या हम इसी तरीके के बयान और भी सुनेंगे कि कभी बुलडोजर आएगा, या ये कंटिन्यूअस प्रोसेस रहेगा कि लोग कहें कि ये किसी एक धर्म विशेष के खिलाफ ही इस तरीके के लगातार बयान देते रहते हैं?
जो ऐसा कह रहे हैं उनकी। मानवता के पुजारी हैं हम, किसी भी धर्म के विरोधी नहीं हैं, सनातन धर्म के कट्टर हैं। और बयानबाजी करने का उद्देश्य हमारा ये भी नहीं कि आप हमें न्यूज़ में छापो या आप हमें जानो। बयानबाजी जो भी हम करते बहुत सधी हुई, पूर्ण अहिंसा पूर्वक करते हैं और उसमें हिंसा को लेस मात्र स्थान नहीं होता है और केवल और केवल उस बयान के पीछे सनातन होता है। सिर्फ सनातन को
आपको लगता है आपके बयान से सनातन जागृत होगा? आपने जैसे कहा कि तुम मोबाइल चालू कर लो, मोबाइल चालू करके ये कहो, या आप हिंदू बहनों को बताते हैं कि नहीं करना एक दूसरे धर्म में, तो आपको लगता है मानी जा रही है आपकी बात या मानेंगे?
हमें लग रहा है, हमें तो लग रहा है मानी जा रही, मानी जाएगी, आज नहीं तो कल। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। हम हार नहीं मानेंगे, हम हारेंगे नहीं, एक दिन जीतेंगे, तय है।
आखिरी सवाल मैं पूछ रहा हूँ, तो bageshwar dham sarkar जो हैं, तमाम हमने देखा है, तमाम मंदिर बनाते हैं लोग, तमाम तरीके की चीज़ें करते हैं, बयान करते हैं। अगला आपका ऐसा क्या होगा जिससे पहचाना जाए bageshwar dham sarkar? क्योंकि तमाम संतों की इस श्रृंखला में जो भारत में रहे हैं, हमने देखा है वो मंदिर और इसी तरीके की चीज़, कुछ bageshwar dham ऐसा कुछ करेंगे जिससे रहे?
अभी ऑफिशियली तो नहीं, पर कोशिश हमने एक नया विचार किया गुरु प्रेरणा से। हमारे गुरुजी ने कहा, हमने कहा गुरुजी मंदिर बनाना है, तो लगभग पत्थरों का मंदिर खूब बड़ा बनना था, खूब बड़ा, खूब खर्च होना था उसमें, 2-3 करोड़ रुपए। तब गुरुजी ने हमें एक दिन रात को कहा कि आप ऐसा मत करिए। फिर हमारी एक मित्र, हमारे एक सज्जन, उनसे हमारी डिस्कस हुई, वार्ता हुई, चर्चा हुई, तो उन्होंने एक सजेशन दिया और हम लोगों ने उस पर फाइनल किया। पर अभी तय नहीं है, पर कोशिश है कि हम मंदिर की बजाय बागेश्वर धाम तीर्थ दुआ के साथ साथ दवा का भी इंतजाम करेगी और कैंसर रोगियों के लिए एक छोटा सा भी सही पर हॉस्पिटल बनाया जाएगा एवं रिसर्च सेंटर भी होगा,
मंदिर की जगह कैंसर हॉस्पिटल।
कैंसर हॉस्पिटल। ये देश के लिए नई लकीर होगी कि ऐसे भी समाज सेवा की जाती है। और जो हमको कहते रहते हैं या सनातन को कहते रहते हैं कि सनातन
कृषि से हर दिन, हर महीने, हर साल, इतना ही नहीं आपके रिटायरमेंट के लिए भी पैसे कमाना है, फिर देरी किस बात की? फ्रीडम ऐप को अब भी डाउनलोड कीजिए।
के संत, साधु, महात्मा, आचार्य, पुरोहित ये सब पाखंडी होते, धन कमाने के चोचले होते हैं, उनके मुंह पर तमाचा होगा।
तो IndiaTV के सामने आप पहली बार बता रहे हैं।
यस, चोरी कर लिया आपने। <laughs>
तो ये मुस्कुराहट आपको दिखाई दे रही है, यही मुस्कुराहट जहां करोड़ों समर्थकों को, अनुयायियों को अपना भक्त बनाती है, वही विरोधियों को उनके बयार तीर से छुपते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ी बात एक ऐसे शख्स ने कही है जो ना अपने आप को संत मानता है, ना महात्मा मानता है, एक सामान्य पुरुष मानता है, वो अब मंदिर की बजाय कैंसर हॉस्पिटल खोलने की बात कर रहा है। ये भारत के संत समाज और इस तमाम जो सनातन धर्म की प्रक्रिया है उसमें निश्चित तौर पर ये एक अलग कदम है, अलग चेहरा। और IndiaTV के सामने एक्सक्लूसिवली बताया है कि अब एक कैंसर हॉस्पिटल तकरीबन दो सौ करोड़ रुपए, कितना करोड़ों रुपए की लागत से ये खुलने जा रहा है। तो हमारे साथ है dhirendra shastri और bageshwar dham sarkar, और उम्मीद करते हैं ऐसा ही IndiaTV उनसे आगे भी बात करेगा। बयान चाहे विवाद के हों या अच्छे काम के हों, हम आगे भी साथ रहेंगे। कैमरा पर्सन प्रदीप त्रिवेदी के साथ अनुराग अमिताभ, गांव गढ़ा से छतरपुर।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।